हेलो दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे। और खुश हों भी क्यों नहीं, आपकी बोर्ड परीक्षा टेंथ और ट्वेल्थ दोनों की ही CBSE, Rajasthan board, UP board, MP board और अन्य सभी बोर्ड्स ने लगभग लगभग कैंसिल कर दी गई, यानी इस वर्ष आपकी परीक्षाएँ नहीं होंगी। आपको नेक्स्ट क्लास में प्रमोट कर दिया गया है, टेंथ वालों को इलेवेंथ में प्रमोट कर दिया गया है। तो आपके अंदर जो असमंजस चल रहा था, जो घबराहट चल रही थी, जो टेंशन चल रहा था आपके कि पेपर होंगे या नहीं होंगे, होंगे तो कैसे होंगे, उनका पैटर्न क्या होगा, ऑब्जेक्टिव पेपर होंगे या सब्जेक्टिव पेपर होंगे, उनके लिए समय क्या होगा, हम सेंटर पर जाएंगे तो सुरक्षित कैसे रहेंगे, वो सारी बहुत सारी बातें थी जो आपके दिमाग में चल रही थी। अब उन सभी बातों का आपको जवाब मिल चुका होगा। लेकिन प्रश्न उठता है कि अब इसके बाद क्या, अब इसके बाद क्या? तो जो बच्चे टेंथ बोर्ड में प्रमोट करके इलेवेंथ क्लास में आ गए हैं, टेंथ बोर्ड क्लास को प्रमोट करके इलेवेंथ क्लास में आ गए हैं, और वो जो स्ट्रीम लेना चाहते हैं, जिस स्ट्रीम में जाना चाहते हैं, चाहे वो साइंस में जाना चाह रहे हों, आर्ट्स में जाना चाह रहे हों, कॉमर्स में जाना चाह रहे हों, वो अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर दें। आप जिस मनोयोग से आप बोर्ड परीक्षा की तैयारी कर रहे थे, उसी मनोयोग से आप इलेवेंथ क्लास की भी तैयारी करें। जहाँ तक ट्वेल्थ वाले बच्चों का प्रश्न है, तो उनके सामने उनकी चूंकि ये जो क्लास होती है वो स्कूल एजुकेशन में लास्ट क्लास होती है। अब वो हायर एजुकेशन के लिए जो भिन्न भिन्न कॉलेजेस हैं उनमें एडमिशन लेंगे। अब जो बच्चे आईआईटी, जेईई, नीट या अन्य किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे, वो अपनी तैयारी उसी निरंतरता के साथ, उसी कॉन्फिडेंस के साथ जो पहले कर रहे थे, अपनी पढ़ाई को जारी रखें। अगर आपके अंदर कोई ऊहापोह की स्थिति है, कोई असमंजस की स्थिति है, घबराहट की स्थिति है, कोई टेंशन है, आप कोई प्रेशर महसूस करते हैं, तो मेरा ये आप लोगों को एक एडवाइस है कि आप अपने माता-पिता, अपने टीचर, अपने भाई-बहन, अपने दोस्तों से इस बारे में शेयर ज़रूर करें। जब आप उनसे शेयर करेंगे तो आपको निश्चित रूप से आपके मन के अंदर जो भी शंकाएं हैं, जो भी प्रश्न आपके उमड़ घुमड़ कर रहे हैं, उनका समाधान आपको मिलेगा, उनका सॉल्यूशन निकलेगा।
रही बात सोशल मीडिया की, चूँकि हम सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं। सोशल मीडिया ने हम, हमारे हर चीज़ में बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रखा है। तो मैं ये, मेरी ये पर्सनल एडवाइस है कि आप जितना हो सके सोशल मीडिया से दूर रहें। सोशल मीडिया पर जो भी नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, जो भी नेगेटिव बातें होती हैं, उनसे प्लीज़ आप दूर रहें, क्योंकि आपको अपने अंदर किसी भी प्रकार की नेगेटिविटी हावी नहीं होने देनी है। आप अपनी पॉजिटिविटी बनाए रखें। आपका जो पैशन था, जो आपकी विल पावर थी, उसे आप बनाए रखें। सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस हाई लेवल बनाए रखें। आप निश्चित रूप से जिस भी कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हैं, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उसमें आप निश्चित रूप से सफल होंगे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं और ऐसा मेरा विश्वास है।